सब्सक्राइब करें सोनिस किचन चैनल को और इस बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको मेरी रही रेस्पी की नोटिफिक्षन सबसे पहले है अज की हमरी रेस्पी यह बदा मिल्क या बदा मदूद भी कह सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी एंड हेल्धी डिंक है इसे हम बाह बदाम मिल्क बनाने के लिए मैंने यहां पर दो कप फुली फेट मिल्क लिया है मैंने एक चुछछी ग्लास में ले लिया है और बदाम को मैंने थोड़ी से गरम पाने में भीगो करके उसका छिलका निकानिया है यह भीगा हुआ बदाम है यह हाफ कप बदाम लिया है मैंने और दस बारा बदाम लेंगे, चिलके के साथ ये बिना भिगा हुआ बदाम है, आट-दस कैश्यो नट्स ले लेंगे, चोदा से पंद्रा पिस्ता ले लेंगे, चार छोटी इलाइचे लेंगे, और ये छोटी तुकड़ा जावितरी के लेंगे, वन फोट कप शक्कल लेंगे, शुगर, आप इसे सुगर फ्री बनाने के लिए इसके जगह पे हनी डाल सकते हैं, और ये सैफ्रोन है, थोड़ी सी सैफ्रोन ले लेंगे, त्रेड्स, करीम एक ग्राम लेनी है, तो फ्रेंट चलिए, पहले हम ये दूद को उबाल के थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे, इसमें हम दूद को गरम कर लेंगे, दूद को थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे, ये दुद को उबलने लेगे तब तक हम बदाम को आधी बदाम को इसमें से हम काट लेंगे फ्रेंट्स हम ये बदाम में से आठ दस बदाम काट लेते हैं बारिक बारिक इसे हमें गानेशिन के लिए यूश करनी है फ्रेंट्स देखिए ये मैंने बदाम को आठ दस बदाम को चौप कर लिया है बारिक लिए और जो ये बदाम है हम इसका पेश्ट बना लेंगे अच्छे लिए इसका मैं पेश्ट बना लेते हूँ फ्रेंट्स देखिए ये मैंने दुसरी कडाय लिया है इसमें हम जो यह कैशुनेट्स लिये थे ये और ये पिस्ता और ये ऐलमंट्स ये तीनों को हम थोड़ी से ड्राइ रोस्ट करेंगे इसके बाद हमें इसके पाउडर बनानी है इसलिए मैं इसको ड्राइ रोस्ट करें फ्रेंड्स देखें ये हमारा ड्राइ रोस्ट हो गया है इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं रैट इस दिखें मैंने ये बाउल में इससे निकाल लिया है इसका हम पाउडर बना लेंगे तो इसमें हम अभी इलाइची जो हमने लिये ते इलाइची भी डाल देंगे और तो चलिए में इसका पाउडर बना लेती हूं देखें हमने यह दूद को गाढ़ा करने के लिए रख लिया था यह दूद अभी काढ़ा हो गया है इसमें हम यह जो हमारे काजु का पेस्ट हमने बनाया है देखें यह डाल देंगे और हम जो यह हमने पाउडर बनाये हैं ड्राइफ रूट्स और कैडमों का छोटी लैची का इसका हम एक स्पून डालेंगे इससे और भी अच्छी टेस्ट आएंगी और यह और हल्ली हो जाएगा और इसमें हम शुगर भी डालेंगे शुगर आप कम अगर चाहते हो तो कम कर सकते हैं अगर मेठा कम खाना पसंद करते हैं मिक्स कर लेंगे और इसे स्लो फ्लेम में करके 5-7 मिनित तक हम इसे पकाएंगे फ्लेम को स्लो रखेंगे देखेए स्लो फ्लेम में हमारा बदाम मिल्क पक रहा है इसमें हम जो चौप की इने बदाम है इसमें से थोड़ा सा डाल देंगे थोड़ा सा हम बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए और सैफ्रों भी डाल देंगे तोड़ी सी सैफ्रण बाचा ले गारनेशन के लिए और थोड़ी सी डाल दे फ्रेंस सैफ्रान जो है ex sib Song 10 है आप चाहे तो भी इसे skip कर सकते हैं सबके पौन साफ्रान एवाइलेबल नई होती है तो आप इसे skip भी कर सकते हैं स्याफरम से बहुत ही अच्छा कलर आएगा बदाम मिल्क में और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है, हेल्दी भी है और इसे हमें थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहनी है इसे हमें तले पे लगने नहीं देना है चलाते हुए इसे हमें 5-7 मिनिट तक पका लेगे फ्रेंट्स देखिए इसे पकाते हुए 6-7 मिनिट हो गया है यह अभी प्रेडी हो गया है काफी गाड़ा हो गया है दूर भी हमारा बदा मिन्ट प्रेडी है अब हम इसे चाहे गर्मा गरम चाहे ठंडा करके सर्फ करेंगे तो चलिए फ्लेम को आफ कर लेते हैं करेंगो क्यांको कि दोने तरीके से सबकर लेके लिए रहा चेसिते हैं यह दरा ही जो मसाला इसे देंगे जो अध्यतिक में फ्युक्त हैं हमाँ कि जोटी है शेते हैं वाकली के नोचरका और प्ञाइब भीए अप… आपको अगर ठकावट मेसुस हो रही है तो ये ड्रिंक से आपकी ठकावट पुरा दूर हो जाएगा हमारे नानी दादी लोग भी यही तरीका अपनाते थें देखे ये बदा मिल जितनी हेल्दी है पीने में उतनी ही टेस्टी है बहुत ही अच्छा ड्रिंक हमारा बनके तयार हुआ है फ्रेंट्स आप अगर एंजोई के लिए नॉर्मली हम गर्मी सिजन में एक ड्रिंक पीना पसंद करते हैं तो उसमें आप ये बदा मिल को थंडा करके पीजिए उसमें आपको बहुत ही रिफ्रेशनिंग मैसूस होगी और थेंडी के सिजन में इसे गर्मा गर्म सर्फ कीजिए बच्चों को तो ये जरुर पिलाएं उनको बहुत ही फायदा होगा तो फ्रेंस चलिये हमारे ये ड्रिंक रेडि है इसे सर्फ करेंगे मैं अपने फैमली को चाहिए सर्फ करने के लिए आप इसी तरह से ये ड्रिंक बनाएं और आपने फैमली को पिलाएं खुद भी पीजी है और हेल्दी रही है प्रेंड्स आपको अगर मेरी रस्पी आच्छी लेगी तो मेरी वीडियो को लाइट करें शेयर करें इसी तरह मेरी चैनल के साथ जुड़े रहे हैं फिर में देख नए रस्पी के साथ तब तक के लिए बाबाई